नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, ये खबर तो आप सभी लोगों को मिल गई होगी कि चीन के करीबन 200 जवानों ने भारतीय सीमा में घुसपैठ करी है और ये घुसपैठ हुई है अरुणाचल प्रदेश के तवांग में। हालाँकि शुरुआत में ये भी खबर आई थी कि चीन के सैनिकों ने भारतीय सेना के बंकरों को नुकसान पहुँचाया है। इसके बाद भारतीय आईटीबीपी के जवानों ने कुछ चीनी सैनिकों को पकड़ लिया था, लेकिन अब ये कंफर्म हो चुका है दोनों तरफ के जवानों के बीच एक झड़प तो जरूर हुई है, लेकिन ना तो भारत को कोई नुकसान हुआ है, ना ही हमने किसी चीनी सैनिक को पकड़ा है। लेकिन जो मेन सवाल उठता है कि चीन ने इस बार घुसपैठ ना उत्तराखंड में करी, ना लद्दाख में करी, ना ही डोकलाम में करी, चीन ने इस बार तवांग को ही निशाना क्यों बनाया और पिछले एक महीने में चीन ये दूसरी बार घुसपैठ क्यों कर रहा है? दोनों ही कारण आपके लिए बहुत ही ज्यादा जानना जरूरी है। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और इस पूरे मामले को डिटेल से जानते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपके लिए जानना जरूरी है कि चीन घुसपैठ क्यों कर रहा है। तो देखिए, चीन जब भी किसी परेशानी में फंसता है तो वो सबसे पहले क्या करता है, अपने पड़ोसियों के साथ युद्ध का माहौल खड़ा करता है, जिससे कि ना सिर्फ चीन के लोगों का बल्कि पूरी दुनिया के लोगों का ध्यान चीनी सरकार की नाकामी पर ना जाए, सबका ध्यान इन कॉन्फ्लिक्ट पर, इन युद्ध की परिस्थितियों पर जाए। जैसे कि अब से एक हफ्ता पहले हुआ क्या कि चीन के अंदर एक खुलासा हुआ कि चीन की एक बहुत बड़ी रियल एस्टेट कंपनी है एवरग्रैंड, इस पर करीबन 300 अरब डॉलर का कर्जा है और ये क्राइसिस अगर नहीं सुलझाया गया तो ये पूरी चीन की अर्थव्यवस्था को लेकर डूबेगा। अब इसके बाद चीन की सरकार का क्रिटिसिज्म शुरू हो गया, ना सिर्फ विदेशों में बल्कि खुद चीन के अंदर भी इसको लेकर आवाज़ें उठने लगी, क्योंकि इस एवरग्रैंड कंपनी ने कई लाखों चीनियों को ये वादा करके रखा था कि हम आपको घर बना कर देंगे और अब हालत ये है कि ये कंपनी दिवालिया हो जाएगी। अगर ये दिवालिया हो गई तो उन लाखों लोगों की सारी जमा पूंजी गायब। तो ऐसे में चीन के अंदर, जी हाँ, शेनझेन शहर में जहां पर इसका हेडक्वार्टर था कंपनी का, वहां पर प्रदर्शन हुए। जी हाँ, चीन के अंदर प्रदर्शन हुए, ये एक बहुत बड़ी बात थी। अब चीन ने क्या किया, इससे ध्यान हटाने के लिए ताइवान के अंदर छप्पन लड़ाकू विमान घुसा दिए, जिससे कि चीनियों का और पूरी दुनिया का ध्यान इस बात पर चला गया कि जी चीन और ताइवान के बीच में युद्ध शुरू हो सकता है। लेकिन अब उसके बाद क्या हुआ, चीन के अंदर एक बहुत बड़ा पावर क्राइसिस शुरू हो गया। चीन के बड़े-बड़े शहरों में बिजली की कटौती होने लगी। चीन की करीबन 50 से 60 फीसदी फैक्ट्रियां ठप पड़ गई क्योंकि उनमें बिजली ही नहीं थी। इतना ही नहीं, चीनी सरकार ने अपने देश के लोगों को यह फरमान जारी कर दिया कि आप ऐसी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें बंद कर दीजिए जो ज़्यादा बिजली खाती हो। और इससे चीन के अंदर चीनी सरकार का विरोध और तेजी से बढ़ा। दुनिया भर में उनका क्रिटिसिज्म होने लगा क्योंकि एप्पल, टेस्ला जैसी जो विदेशी कंपनियां थी, इनके प्लांट बंद पड़े हैं बिजली की कमी के कारण।
तो ऐसे में चीन ने एक बार फिर से किसे निशाना बनाया? अपने पड़ोसी यानी कि भारत को। इन्होंने सोचा कि भारत के साथ एक कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट करते हैं, जिससे कि पूरा दुनिया का ध्यान इस बात पर जाएगा कि भारत और चीन के बीच में युद्ध हो सकता है। चीन की कमियाँ एक बार फिर से दुनिया से छुप जाएगी। लेकिन अब दिक्कत यह थी कि भारत के साथ कॉन्फ्लिक्ट कहाँ स्टार्ट कर दे। पहला यहाँ पर चॉइस थी लद्दाख, लेकिन आप जानते हैं कि गलवान घाटी की हिंसा के बाद भारत ने लद्दाख को किले में तब्दील कर दिया है। फिर इन्होंने सोचा चलो डोकलाम में स्टार्ट करते हैं, लेकिन वहाँ तो चीन के लिए हालत और ख़राब है। 2016 में वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट हुआ था भारत चीन का, तब से भारत ने वहाँ पर इतनी हैवीली मिलिट्री डिप्लॉय करके रखी है कि वहाँ पर एक कदम बढ़ाना भी संभव नहीं है। फिर इन्होंने उत्तराखंड हिमाचल को निशाना बनाने की सोची, लेकिन वहाँ पर भी इतनी बड़ी न्यूज़ नहीं बन सकती थी। क्यों? अब से एक डेढ़ महीना पहले इन्होंने कोशिश करी थी उत्तराखंड में, लेकिन दुनिया भर में इसकी चर्चा नहीं हुई क्योंकि वो इतनी कंट्रोवर्शियल जगह नहीं है। इन्हें चाहिए थी एक ऐसी कंट्रोवर्शियल जगह जहाँ पर भारत को परेशानी भी हो, दुनिया भर में चर्चा भी हो। तो ऐसे में इन्होंने निशाना बनाया है तवांग को। तवांग चीन के लिए स्पेशल है और भारत के लिए भी। दरअसल उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन ने तवांग पर कब्जा कर लिया था। हालाँकि बाद में चीनी सेना को यहाँ से वापस हटना पड़ा था, लेकिन तभी से तवांग भारत और चीन के लिए नाक की लड़ाई बना हुआ है। ऐसे में यहाँ पर घुसपैठ करना अपने आप में एक बहुत बड़े विवाद को हवा देने जैसा है और इसीलिए इन्होंने अपने 200 सैनिकों के साथ तवांग में घुसपैठ की कोशिश करी, लेकिन चीन को यह भी उल्टा पड़ गया। दरअसल पिछले एक दशक में यानी 10 सालों में भारत ने तवांग में बहुत ही ज़्यादा बड़े लेवल पर इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया है, बहुत सारी सुरंगें बना ली है, जिससे अब ये होता है कि जैसे ही चीनी सीमा पर कुछ हलचल होती है, भारत बहुत ही कम समय में अपने बहुत सारे सैनिक रवाना कर देता है चीनी सीमा की तरफ। और यही हुआ, चीनी आए तो इसलिए थे कि भारतीय ज़मीन पर कुछ कब्जा करेंगे, कुछ स्ट्रक्चर है वहाँ पर पुल होगा या बंकर होगा उसे तोड़ेंगे, लेकिन भारतीय सैनिक इतनी जल्दी पहुँच गए चीनी सीमा पर और चीन से दुगनी तिगनी संख्या में पहुँच गए कि वो कुछ कर ही नहीं सके और उन्हें वापस लौटना पड़ा और चीन का एक और प्लान नाकाम हो गया। और इससे देखिए हमें एक सीख भी मिलती है कि चीन को पछाड़ना कोई बड़ी बात नहीं है, बस भारत को करना यह है कि भारत चीन सीमा पर ज़्यादा से ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर खड़ा करना होगा ताकि आने वाले समय में चीन हमारी एक इंच ज़मीन पर भी घुसपैठ करने की सोचे भी ना। हालाँकि अब आप पूरे मामले को आसानी से समझ गए होंगे। आपका इस पर क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलेगा। Thank you very much for watching video.